आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तुमारा Question है Explain the implication of Freedom of Entry and Exit of Firms under Perfect Competition सबसे पहले अगर हम बात करेंगी पर्फेक्ट कॉम्पटिशन क्या होता है सो पर्फेक्ट कॉम्पटिशन एग्जिस्ट करता है इन एकोनमी जहाँ पर there are large number of buyer and seller large number of buyer and seller ठीक है जो की deal करते है deal in homogeneous homogeneous good it mean homogeneous good means कि जो good होते है हर seller के वो similar होते है चाहे वह size में हो चाहे वह shape में हो चाहे वह taste में हो चाहे वह look wise हो so exactly जो होते है हमारे exactly सारे के सारे good एक दूसरे के perfect substitute होते है तो homogenous good है and in that case perfect substitutes होते है perfect substitutes होते है so अब क्या होता है perfect competition में large number of buyer and seller होते and deal करते homogenous goods so अब देखो जब एक market में बहुत सारे buyer and seller होगे and सारे जब एक ही good में deal करेगे जो की एक जैसे दिखने वाइस theme है so अगर कोई एक individual seller ज्यादा charge कर रहा होगा so कोई भी consumer उसके पास नहीं बय करेगा वो दूसरे वाले से करेगा ठीक है so अब हमें question में given है कि explain the implication of freedom of entry and exit of firm कि अगर अब perfect competition में होता है freedom of entry and exit होता है firm की so it means कि firm जो होती है कभी भी entry कर सकती है और exit कर सकती है market में so freedom firm के पास freedom होती है freedom of entry कि वो market में enter हो सकती है and exit from market कि market से हो कभी भी exit हो सकती है so यह होती है एक हमारा feature perfect competition का so जब भी entry and exit होती है freedom होती है कोई रोक टोक नहीं होती so जो firm होती है when वो नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती है नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती है in both short and long run so जब भी यह हमारे implication होती है कि जब भी freedom होती है entry and exit from the market so जो firms होती है जितनी भी firms होती है वो नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती है नॉर्मल प्रॉफिट में नॉर्मल प्रॉफिट मीन्स कि जहाँ पे वो हमारा day-to-day activity से मिलने वाला प्रॉफिट उसको नॉर्मल प्रॉफिट कहते है so short run and long run में वो नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती है so यह होती है इसकी implication and हमारा question ओवर हो गया classics to 12 से लेके need IIT GE means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 पर